तो हेई फ्रेंट्स आज हम करने वाले है नागिन मेकप लुक चैलेंज बेला वर्शे शिवी तो कौन जादा बैस लगता है यह देखते हैं तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले अपना मेकप मेकप स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको इस चीज का ध्यान रखना ह आए जो भी एरिया ऐसा है जहां पर डाक स्किन है या फिर इसपोर्ट्स है DAG DAG जैसे आपके चैरफे माली जी कोई निशान हो रहा है या फिर नोज के पास वाला जो अरिया होता है लिप्स के आस पास का अरिया या फिर डाक सर्कल्स होते हैं इसके नीचे तो कुछ और इसको हम concealer की help से cover करेंगे और फिर अच्छे से blend कर लेंगे face पे अच्छे तरीके से हम इस concealer को blend कर लेंगे और जो भी part हमारा ऐसा रह गया होगा जहां पर हम अच्छे से अभी नहीं लगा पाएं concealer को तो सबसे पहले हम face पे concealer को लगाएंगे और concealer लगाने के बाद अच्छे से blend कर लेंगे ताकि face पे बिल्कुल भी ऐसे न दिखे कि अलग से कुछ पोत रखा है या फिर अलग से कुछ लगा रखा है इसके बाद आपको foundation लेना है और अपनी skin tone के according ही आपको foundation लेना है क्योंक foundation apply करने के बाद हमारा second step जो होगा same होगा हमें foundation को भी पूरे face पे अच्छे तरीके से blend कर लेना है किसी brush की मदद से लगा सकते हैं आप या किसी और चीज़ की मदद से लगा सकते हैं और फिर blend करना है आपको blender की help से और brush की help से बहुत अच्छे तरीके से foundation लगाने के बाद हम थोड़ा सा face powder लेंगे और उसको एक बड़े वाले brush की मदद से अपने पूरे face पे लगा लेंगे जिससे क्या होगा foundation ना एक्दम से remove नहीं होगा तो powder लगाना इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपने जो base बनाया है face पे makeup के लिए ये आपका base lock हो इसके according आपको contouring करनी होती है तो सबसे पहले आपको ये जो dark brown color होगा उसकी help से linings create कर लेनी है proper contouring जो भी होगी आपको बहतर तरीके से करनी है ठीक है पहले हमें सिर्फ color लगाना है उसके बाद हमें बड़ा वाला जो brush होता है उसकी help से अच्छे से mesh कर लेना है ताकि अलग से ये black black कुछ लगाया हुआ है ठीक है natural लगे बिलकुली तो contouring कर लेनी है उसके बाद next step होगी हमारी blusher use करना blusher use करने के लिए आपको C बनाना है मतलब cheeks से लेके ऊपर की और brush को apply करना है blush को apply करना है ठीक है तो proper जो blusher लगाने का एक तरीका है वो यहीं है कि आपको cheeks से लेके ऊपर की overpull करना होता है ठीक है तो brush पे आपको जिस color का भी blusher use करना है light orange है light pink है या फिर reddish है वो आप लेके इस तरीके से blusher use कीजिए हलका सा nose पे भी कर लीजिए इसके बाद हम use करेंगे highlighter highlighter की मदद से हमारे जो cheeks हैना मतलब उनका उभार और जादा लगेगा और highlighter और जब भी हम use करते हैं तो हम अपने cheeks पे use करते हैं साथ ही थोड़ा सा nose पे और chin पे भी use करेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा forehead ठीक है अगेन हम यहाँ पर अपना यह जो make-up है से lock करने के लिए हलका सा powder use करेंगे powder जादा नहीं लेना है वरना आपका make-up cover हो जाएगा तो आइस के make-up पे पूरा make-up depend होता है अगर आपने आइस बिगार ली तो आपका पूरा make-up बिकार हो जाएगा तो हमें आज जो look challenge करना है उसके according लिए हम अपनी eyes को smokey eyes रखेंगे इस smokey eyes बनाने के लिए आपको dark color ची होते है सबसे पहले black color यूज़ किया है उसके उपर हलका सा silver color यूज़ किया है दोनों को mix कर लिया अच्छे से अच्छे से ब्लेंड करने के वज़े से silver proper silver color नहीं लग रहा है ठीक है तो अभी जो हमारा final look है वो है कुछ इस तरीके का तो आपको कैसा लगा ये look मुझे जरूर बताए और वीडियो अगर अच्छे लगी हो तो like और share करना ना भूले और नए-नए make-up वीडियो के लिए और make-up tips के लिए हमारे चैनल को subscribe जरूर कर देगर आप इस चैनल पर नहीं है तो आज के लिए बस इतना ही मिलती हूं नए वीडियो में तब तक के लिए बाई-बाई